नमस्कार दोस्तों तोनसरी इलेक्टोनिक्स में आपका स्वागत है देखे दोस्तों मेरे पास ये सोनी का स्टीरियो आया है इसमें प्रोब्लम मैं आपको दिखाता हो पहले इसका मोडेल नंबर दिखाते है इसका मोडेल नंबर है MEX DV808 ठीक है इसमें जो है DVD चलता था अभ आया हूँ तो पहले इसको जो है हम लाइन देते है और लाइन देने के बाद देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है हमने इसमें 12V adapter connection करकर रखका हुआ है तो यहां पर हम 12V का supply देते हैं इसमें sound आ गया लेकिन इसमें display भे clock लिखा रहा है तो यहाँ पर देखिए यह जो source बटन है इसको दबाते है दोस्तों यह काम नहीं कर रहा ठीक है कोई बटन इसमें काम नहीं कर रहा मतलब यह front panel में कोई गरबर है तो आईए देखते हैं इसको कैसे repair करते है ठीक है देखते रहिए दोस्तों और चैनल पर नहीं हो तो subscribe कीजिएगा इसमें दोस्तों DVD चलते थे यह पर डोल भी है देखिए ठीक है तो इसका model नमबर अच्छे तरह से देख लीजे क्या-क्या model है इसका कैसा model है ठीक है तो पहले इसको जो है हम इसको open करेंगे open करने के बाद देखेंगे इसमें क्या दिक्कत है पहले इसका जो है पूरी तरह से इसको servicing करेंगे इसको अच्छी तरह से साफ करेंगे उसके बाद हम इसका front panel कोलेंगे और front panel कैसे खोलते है रिप्यर कैसे करते हैं देखते रही है दोस्तों और हमारा वीडियो आपको कैसा लगता है कॉमेंट कीजिएगा शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा ठीक है तो पहले मैं इसका कैमरे को जहे सेट कर लेता हूँ उसके बाद आपको इसको खोल के दिखाता हूँ इसमें क्या दिखेत है कि देखते रही है दोस्तों हमने तो कैमरे को सेट कर लिया तो पहले जो है स्कूरिवगरा है हम सारह कोल लिते उसके दिखाते हैं इसमें किया परब्लम है और क्या क्या हो रखा है यहां पर देखिए यहां पर कुछ लगा हुआ अभी है यह अभी तक खोला नहीं गया तो मैं इसको पहली वार खोल रहा हूँ इसमें देखिए यहां पर आउट्बूट में कुछ कनेक्शन है देखिए इस तरह का तो पहले इसको ओपेन कर लेते हैं तो दोस्तों हमने इसका जो है सारा श्कुरू खोल लिया इधिके इधर इतना धोल मिट्टी लगा हुआ है और यह इसका फ्रॉंट पैनल है तो यह जो डीवीडी लोडर है इसको निकालते है जाद है यह पर देखिए इहाप और पर कोबर भी दिया गया है ताकि लेजर खरम ना हो पुरी तरह सो ठक दिया है ठीक है तो इस तो इधीकिए बूड का कर्डिस्टन देखिए जह पर चाहें लगता है पानी गया था दीखिए यह पे तो इसको हम बड़या कर साफ करेंगे पहले इसको यह जो समने का पट्टा है इसको निकाल देते हैं इसको भी हटा दिखे तो इसका बोड निकाल लेते है इधर भी स्कूरू रहता है मैंने खोल दिया है ठीक है सारा इसकूर हमने इने खोल दिया कितना धूल मिट्टी लगा हुए दिखे इसका बोड का जो नीचे का तरफ दिखे यह किसी ने हाथ नहीं लगाया एकदम फ्रेश है दोस्तों तो पहले इसको हम अच्छी तरह से यहां पर देखे कुस कार्बन जैसा भी है और यहां पर देखे यहां पर कार्बन है यहां पर कार्बन जैसा है तो इन कार्बनों को अच्छे से हम पहले साफ कर लेंगे ठीक है उसके बाद देखे दोस्तों यह हमने इसको जो है साफ कर लिया हूं अच्छे से ठीक है यह बिल्कुल क्लीन हो चुका है यहां पर छोटा सा एक फैन भी है देखे यह ताकि यह गरम ना हो ठंदा रहे इसलिए फैन दिया गया है अभी देखिए यह बोड हमारा निकुल साफ हो चुका है तो इस साइट तो हमने साफ कर लिया अभी इस साइट में थोड़ा साफ करते हैं उसके बाद इसमें जो यह जो कनेक्शन है यहां पर भी थोड़ा हमको ब्रेश साफ करना होगा अभी क्या होता है इधर में भी तार्बन जैसे होता है तब जाकर के काम नहीं करता है स्टिरिओ ठीक है यह हम राज जो है कनेक्शन दिखिए अभी इसमें साफ हो गया है तो फिर से इसमें लाइन देते हैं और देखते हैं यह प्रोब्लम हमारा सॉल्फ हुआ या नहीं कि यह कनेक्शन हमने लगा दिया भी इसमें 12 बोल्ट का सप्लाई देंगे पैनेल को लगा लेते हैं देखें दोस्तों हमने इसमें लाइन दे दिया लेकिन फिर भी यह काम नहीं कर रहा देखें यह काम नहीं कर रहा तो इसमें हम पैनल को खोलेंगे और देखते हैं पैनल में कोई घरबर है क्या ठीक है देखते रहिए यह पैनल को खोल दे रहे इस तरह का प्रोब्लम दोस्तों आने से आप खुद ही रिपियर कर सकते हो अगर आपको थोरा सा इसमें नौलेज हो देखें दूस्तों इधर में भी थोरा सा कार्बन जैसा है और यहां पर देखें कितना सारा कच्रा लगा हुआ है तो इसको भी थोरा साफ करते हैं निकाल लेते हैं पहले यह हमारा निकल चुका है तो इसको हम पहले साफ करते हैं अभी हम फिर से इसमें लगा के देखते हैं इसको हमने खोल लिया लेकिन काम नहीं करना देखेंगे कि यहां पर देखना होगा हमें कौन सा बटन इधर शॉट है ठीक है पहले हम इसका बटन चेक करते हैं उसके लिए हमको मल्टी मीटर को बर्जर रेंज पर रखना है अगर सोट होगा तो हमारा बर्जर साउंड आएगा यह बटन ठीक है यह भी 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 ठीक है काम कर रहा है लेकिन जो है यह ओन नहीं हो रहा यह आप़े देखते हैं पहले इसका प्रब्लम धोन के लेखते हैं तो दोस्तों हमने देखे इसको भी मैंने रिक्रेश कर लिया लेकिन इसमें जो पानी गया था पानी जाने के कारण इसमें भी कोई साइट ट्रेक देखे यह सब ट्रेक यहां से तूट चुका है अंदर से इसमें अधिक है अईसा ट्रेक देखे इस तरह का यहां पर ट्रेक होता है इस तरह का ट्रेक होता है यहां से यहां से जाता है इसे जाता है यहां से इस तरह का ट्रेक होता है इस स्विच से यहां से यहां continuity है यहां से इस resistance से पार हो करके यहां पर एक resistance है यहां से पार हो रहे करके इस स्विच में आता है आइसे करके इस सारा सुजियों में जो है voltage वागरा आता चाहिए तब भी जो ही काम करेगा ठीक है हमने सारा कुछ खोल लिया था बोलने के बाद यहां से जो है एक दूर तीन चार नंबर यह हमारा की पॉइंट है मतलब कोई भी बटन यहां से दबाने से इस पॉइंट पर signal आता है हम आपको दिखाते हैं यह हमने इसको लाइन दे दिया ठीक है मीटर की तरफ दिखिएगा हमने जो है बहुत इसने लिमाग लागया ठीक है तो फिर इसको हमको मोडिवाई करके बढ़ाता है यह वाला पॉइंट में देखिए 3.2 बुल्ट यह हमने open close का की दबाया यह देखिए बोल्टेज चला गया धोर दिया फिर आ गया ठीक है इस तरह का सारा जो जितना सारा बटन है कर दुक्रेस है यह सारा बटन का जो सिग्नल है जिस पॉइंट पर आना चाहिए यहांपर वोल्टेज है यहां डवाया देखिए बोल्टेज नहीं गया है जिस आरा अबर भॉल्टेस है 3.2 वोल्ट यह वाला वोल्टेस इस बटन पर है 3.2 वोल्ट ठीक है ऐसा ही बोल्टेस यहाँ पर भी होना चाहिए यहाँ पर बोल्टेस नहीं है यहाँ पर दबाने से कोई काम नहीं कर रहा यहाँ पर बोल्टेस नहीं है मतलब यहाँ पर जितना सारा ट्रेक है दोस्ते यहाँ पर जितना सारा ट्रेक है वो जो सुझ है सुझों में 3.2 वोल्ट आना चाहिए जो की वोल्टेस बोलते है की मतलब सुझ तो पता ही आपको चाहिए इसमें दबाने से यह open close का बटन है इदर इसको दबाने से यह voltage चला जाता है छोड़ने से फिर आ जाता है ऐसा ही इस तरफ का switch में भी होना चाहिए जो की main यहां से यह जो track है इस display के नीचे से यहां से इसका track जो है तूट चुका है तो हम क्या करेंगे यहां से connection इस तरह से हम यहां प प्लाय से copper wire से बना करें देखेंगे यह काम करता है अगया धीके दोस्तों यह जो हमने यह भी आपको दिखाया एक दो तीन चार नमबर ठीक है इस तरफ पर चार नमबर एक दो तीन चार ठीक है यह वाला चार नमबर पर इस पॉइंट आता है यहां से जाता है कहा यहां पर जाता है यहां से हम कोपर एक वइर लेंगे और इस तरफ से ले जाएंगे ले जागर के यहां पर लगाके दीखते है काम करता है या नहीं तब दीखते रही मैं कोपर वइर निकाल लेता हूँ यह हमने copper wire ले लिया जहां से हम थोरा सा copper wire लगा के देखते हैं दोस्तों देखते रहे हैं यह बहुत informative है video हम पहले यह copper को जो है थोरा छिल लेता हूँ कि देखिए दोस्तों हमने चार नंबर पर connection किया है तो इस connection को हम पीछे से इस तरह से ले जाएंगे और ले जागर देखते दो नंबर यह जो सुच है दोस्तों यह जो सुच है इस point से हम कुछ copper wire निकालेंगे और यहाँ पर soldering कर देंगे कि छेद में से हम scoper wire को निकाल लेते हैं यह निकल गया यह जो connection है यह पीछे अरम से रहेगा ठीक है और हम इसमें अभी शोल्डिंग कर देते हैं और सुल्डिंग करने के बाद देखते हैं यह जो हमने काम किया यह अभी यह बटन काम कर रहा है यह नहीं हम देखते हैं यहाँ थोड़ा सुल्डिंग कर लेते हैं पहले इस पॉइंट से यह वाला copper wire यह जोटा सा छेद है इस छेद से यहाँ पर किया करने के बाद यहाँ से निकल आया यहाँ से निकल आया आने के बाद इस सुज में हमने लगा दिया अभी इसमें बोल्ट चेक करते हैं जो 3.2 वोल्ट था हुआ हमारा अभी जो बटन दबाने से यह काम करता है या नहीं आपको दिखाते है कि हमने मीटर को कि दिसी पर सेट किया यह हमारा एक पॉइंट ग्राउन पर लग गिया और दूसरा पॉइंट यहाँ पर देखते हैं कि कुएं टू बोल्ट है दोस्तों ठीक है और यहाँ पर देखते हैं अभी प्रेश करते हैं कि दिखें कर रहा है यह चला गया यह आ गया चला गया यह चला गया यह चला गया अभी जो है यह पर बटन पर जो बोल्टेश आना चाहिए सारा boltice हमारा आ चुका है हम आपको दिखाते है इतना सारा बटन है boltice वगरा आया की नहीं । दिखी 3.2 bolt इस पर देखते है 2.2 bolt इस पर देते है 3.2 bolt इस पर देखते है 3.2 bolt इतना सारा बटन है दोस्तों ये बटनों में 3.2 वोल्ट होना चाहिए पतलब ये की बोल्ट बोलते है ठीक है यह पर दिखे यह वोल्यम पर भी है 3.2 वोल्ट ठीक है यह दिखे अभी जो है स्टेरियो हमारा पैनल में जो बटन होता है बटन में जो बोल्टिस आना चाहिए स इसको अब अभी हम on करके देखेंगे तो पहले इसको फेटिंग कर लेते हैं कि इस तरह से on नहीं होगा तो पहले इसको ढखकन जो पैनल है इसका पैनल का जो काम था हमने इस तरह से कर दिया है ठीक है अब लोग देख लीजे और connection भी देख लीजे हमारा केमरा जो है अज़ सब्धुन देरा एंट पूरा डिश्टप दे ए यह को तो फोकस नहीं कर रहा है तो अभी इसको जो है का प्रन्ट केंडल है इसको लगा लेते लो उसके बात आपको दिखाते हैं लो पहले इसको फिटिंग करते हैं दोस्तों कि इसमें थोड़ा हमको ज्यादा मेहनत लग गया कोई बात नहीं कभी-कभी मेहनत करना चाहिए कि तभी हम जीवन में सक्सेस होंगे ठीक है दोस्तों और मेरी कोई भी आप बात आपको बुरी लगे तो कुमेंट पर बताईएगा ठीक है तो यहां पर कि दिखें कि प्रेस काम कर रहा है तो भी लगा लेते हैं तो स्टेरियो को हम पलट लेते हैं दोस्तों कि अभी देखते हैं कि यह अभी ओन होता है या नहीं यह अभी देखते हैं कि इस बटन पर काम नहीं कर रहा लेकिन यह वाला बटन जो है ओन हो रहा है कि बाकी सब कि बुल्यम भी काम कर रहा है कि कि अभी दिस्प्लेय है कि इस सुच हमारा काम नहीं कर रहा है मतलब यह बटन खाड़ाब होगा कोई बात नहीं ही हमारा स्टीरियो तो अभी वर्क है कि इसका साउन आपको तोरह से सुनाते हैं कि इस आदिए कि अक्रावटा बॉल्याद भाया है कि अस्टयो हम बंडा है tracking । झाल झाल झाल